हेलो एवरीवन, आइए आज हम लोग आहार सुरक्षा एवं गुणवत्ता, इसके अंतर्गत घर में मूल स्वच्छता, इसके बारे में जानते हैं। खाद्य संचालक की स्वच्छता स्वास्थ्य तथा आदतें महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि व्यक्ति प्रायः कीटाणु वहन करते हैं जो भोजन द्वारा आसानी से फैल जाते हैं। ये कीटाणु प्रायः हमारे अपने हाथों, चेहरों, बालों, नाक तथा मुँह और आंतरिक भागों में भी उपस्थित होते हैं। यहाँ तक कि सबसे स्वस्थ व्यक्ति भी बीमार हुए बिना कीटा, कीटाणु वहन नहीं किए हुए होते हैं। जो भी व्यक्ति, एक स्वस्थ व्यक्ति भी अगर बीमार होता है तो वो भी कीटाणु को साथ में लाता है। हमारे भोजन में, हमारे भोजन में उपस्थित रोगाणु जो कि खाद्य विषाणुकरण का कारण हो सकते हैं, प्राय भोजन को गर्म करने या ठंडा करने द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं, किंतु अवसर देने पर वे आसानी से रसोई घर में फैल जाते हैं। हमारे हाथों, सब्जी काटने के तख्ते, कपड़ों, चाकुओं तथा अन्य बर्तन से होकर यह कीटाणु भोजन को दूषित करते हैं। अर्थात किचन में भी, रसोई घर में भी स्वच्छता बहुत ज़रूरी है, या रसोई घर में जिस भी सामान का हम प्रयोग करते हैं, जैसे चाकू, वहाँ के कपड़े, बर्तन, स्लैब्स, ये सब अच्छे, अच्छी तरह से बिल्कुल साफ़ होने चाहिए, नहीं तो इनके माध्यम से भी कीटाणु फैलते हैं। सब्जी काटने के बाद चाकू या जो भी फसल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसे अच्छे से धोकर रखना चाहिए। ऐसे कभी भी सब्जी काट कर पड़े रहने नहीं देना चाहिए और जिस चीज़ से काटा गया हो उसे भी बिल्कुल साफ़ सुथरे तरीके से धोकर रख दें। तो निम्न तरीके से भोजन को संदूषण से बचाया जा सकता है। तो इसके लिए हम लोग क्या उपाय कर सकते हैं, क्या तरीके ला सकते हैं जिससे हम लोग भोजन को संदूषित होने से बचा सकें। तो सबसे पहले देखिए, अच्छी रस, अच्छी रसोई घर स्वच्छता, दूसरा है अच्छी व्यक्तिगत स्वच्छता तथा खाद्य पदार्थों का अच्छा हस्तन। यह सभी उपाय हानिकारक जीवाणुओं को फैलने से नियंत्रित करती है और इसमें हमारी सहायता भी करती है। कोई भी कच्चा अथवा पका हुआ या या प्रक्रिया किया हुआ पदार्थ जिसमें बर्फ, पेय पदार्थ अथवा मसाला प्रयोग हुआ हो और जिसे मानव ने पूर्ण या अंश के रूप में उपयोग किया हो, भोजन कहलाता है। ऐसे भी हम लोगों ने भोजन की परिभाषा पिछले वीडियो में देखा। तो भारत में लगभग प्रतिवर्ष अतिसार के कारण चार लाख से ऊपर बच्चे ग्रसित हो जाते हैं। कई व्यक्ति हेपेटाइटिस ए, अत्यधिक ज्वर आदि से भी पीड़ित होते हैं। इसका कारण है स्वच्छता का अभाव तथा असुरक्षित भोजन तथा पेयजल। ये एक रिपोर्ट में यूनिसेफ के द्वारा 2004 में जो सर्वे हुआ उसके द्वारा कहा गया कि इतने सारे लोग भारत में लगभग चार लाख बच्चे प्रतिवर्ष अतिसार के कारण ग्रसित हो जाते हैं। कई व्यक्ति हेपेटाइटिस ए या अत्यधिक ज्वर आदि से आदि से पीड़ित होते हैं। इसका कारण होता है, इसका सिर्फ और सिर्फ यही कारण है कि स्वच्छता का अभाव तथा असुरक्षित भोजन तथा पेयजल। पीने का पानी भी दूषित हो जाता है और भोजन भी दूषित, जिसकी वजह से व्यक्ति बीमार हो जाते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं खाद्य स्वच्छता के सिद्धांत। आइए इस पे हम लोग कुछ विस्तृत चर्चा करें। बचे हुए भोजन को तुरंत समाप्त करें। खाद्य सुरक्षा का सबसे पहला सिद्धांत है कि जो भी बचा हुआ भोजन है उसे तुरंत समाप्त करें। गुणात्मक रूप से बढ़े सूक्ष्म जीवाणुओं की रोकथाम करें। जीवाणु जो है वो एक दो कर कर नहीं बढ़ता है, दो चार छः आठ की संख्या में बढ़ते हैं, इसलिए जीवाणुओं का बढ़ना रोकना बहुत ज़रूरी है। फिर है हानिकारक सूक्ष्म जीवाणु को नष्ट करें। रसायनों द्वारा दूषण के विरुद्ध खाद्य को बचाएँ। फिर है भौतिक पदार्थों द्वारा दूषण के विरुद्ध भोजन का बचाव करें। और सूक्ष्म जीवाणुओं द्वारा प्रदूषण के विरुद्ध बचाव। ये सब जो है खाद्य सुरक्षा के कुछ सिद्धांत हैं। फिर हम लोग देखते हैं घर में मूल स्वच्छता। स्वच्छता प्रतिदिन के जीवन का महत्वपूर्ण भाग है तथा यह विशेष रूप से सत्य है यदि आप दूसरों के लिए भोजन तैयार कर रहे हैं तो व्यक्तिगत स्वच्छता का विशेष ख्याल रखें ताकि भोजन को संदूषण से बचाया जा सके। जब भी दूसरे घर परिवार या कभी भी भोजन बनाते समय स्वच्छता की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगर हम अस्वच्छ रहेंगे या उपयोग में लाने वाले सामान गंदे होंगे, अशुद्ध होंगे, तो स्वाभाविक है कि उसमें जीवाणु उत्पन्न होंगे और ये हमारे भोजन के माध्यम से शरीर में प्रवेश कर बहुत सारी बीमारियों को आमंत्रण दे देते हैं। भोजन को संदूषण होने से भोजन को संदूषण से होने वाले संक्रा भोजन को संदूषण से होने वाले संक्रामक रोग कमज़ोर प्रतिरोधक क्षमता वालों को शीघ्र ही अपनी गिरफ्त में ले लेते हैं। भोजन के द्वारा अगर किसी भी तरह से हानिकारक शरीर पर प्रभाव पड़ता है तो क्या करता है, अगर व्यक्ति बहुत कमज़ोर है या ये कहिए कि कमज़ोर व्यक्ति पर कोई भी बीमारी, कोई भी जो बीमारी है या कोई भी रोगाणु है तो वो बहुत जल्द हावी हो जाते हैं। संक्रामक रोगों का फैलाव हाथ धोने, उचित हस्तन, खाद्य भंडारण तथा जीवाणु के कारण रोग फैलाव को स्वच्छता द्वारा कम किया जा सकता है। फिर हम लोग देखते हैं आगे, व्यक्तिगत स्वास्थ्य एवं स्वच्छता का महत्व। क्या है? व्यक्तिगत स्वास्थ्य एवं स्वच्छता का महत्व। उत्तम स्वास्थ्य के लिए व्यक्तिगत स्वच्छता बहुत आवश्यक है। व्यक्तिगत स्वच्छता रखने से भोजन बैक्टीरिया से दूषित नहीं होता है, जो भोजन के विषैले होने का कारण बनता है। क्या होता है? बैक्टीरिया के माध्यम से जो है भोजन वो दूषित हो जाता है। इसलिए जब हम अपनी व्यक्तिगत स्वच्छता रखते हैं तो इनसे हम बच सकते हैं। भोजन संचालक का प्रत्येक स्तर पर यह नैतिक तथा वैधानिक दायित्व होता है कि यह भोजन को विषैला बनाने वाले सूक्ष्म जीवों तथा अन्य दूषक पदार्थों से सुरक्षित रखना निश्चित करें। जो भी भोजन के संचालक हैं, खाने, खाना बनाने वाले, भोजन पकाने वाले, परोसने वाले या खाद्य सामग्री लाने वाले, सभी को अपनी व्यक्तिगत व्यक्तिगत स्वच्छता पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। आइए देखते हैं शीघ्र दूषित होने वाला भोजन। कौन सा भोजन बहुत जल्दी खराब हो जाता है? तो शीघ्र दूषित होने वाला भोजन वह भोजन होता है जो जीवाणुओं की वृद्धि को कम करने के लिए निश्चित तापमान पर रखा जाता है, जो खाद्य में विषैले पदार्थों की उपस्थिति तथा बनावट को रोकने के लिए हो सकता है। इसका अर्थ है 50 डिग्री सेंटीग्रेड अथवा इससे नीचे पर खाद्य को ठंडा तथा 60 डिग्री सेंटीग्रेड अथवा इससे ऊपर पर भोजन को गर्म रखना होता है। क्या होता है? शीघ्र दूषित होने वाले भोजन वह शीघ्र दूषित होने वाला भोजन वह भोजन कहलाता है जो जीवाणु की वृद्धि को कम करने के लिए निश्चित तापमान पर रखा जाता है। जैसे मान लीजिए हम लोग कोई भी खाद्य पदार्थ को फ्रिज में रखते हैं तो क्यों रखते हैं? ताकि वो जल्दी खराब नहीं हो। और तो इसके लिए क्या जो खाद्य खाद्य में विषैले पदार्थों की उपस्थिति तथा बनावट रोकने के लिए आवश्यक होती है। तो इसका अर्थ ये होता है कि 50 डिग्री सेंटीग्रेड अथवा इसके नीचे पर खाद्य को ठंडा रखना तथा 60 डिग्री सेंटीग्रेड अथवा इससे ऊपर भोजन को गर्म करना, ये स्थिति होती है। शीघ्र दूषित होने वाले भोजन में सम्मिलित है। कौन कौन से भोजन बहुत जल्दी दूषित हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं? तो जैसे डेयरी उत्पाद, तो इसमें दूध, क्रीम, पनीर, अंडे, ये सब जो है बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं। फिर है पके हुए चावल तथा पास्ता, तैयार सलाद तथा पास्ता सलाद। सलाद को भी बहुत ज़्यादा देर तक या या बहुत पहले से काट कर नहीं रखना चाहिए। जब खाना है उसके पाँच मिनट पहले काटिए, क्योंकि कटा हुआ सलाद जो है वो भी जहरीला हो जाता है, वो शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक प्रभाव छोड़ता है। मांस मुर्गा, समुद्री तथा खाद्य सहित समुद्री शैवाल जो होते हैं, वहाँ समुद्र के आसपास उपजने वाले साग सब्ज़ी, मांस मछली, ये सब जो है ये भी बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं। यदि आहार यदि आहार हस्तन तथा भोजन पकाने व परोसने वाले व्यक्ति के कपड़े उच्च स्तर की व्यक्तिगत स्वच्छता को स्वच्छता द्वारा सुरक्षित न हो तो ये सब क्या होता है? जो भी व्यक्ति खा, खाद्य हस्तन खा, खाना से संबंधित कार्यों को करता है तो उनके कपड़े भी साफ़ सुथरे होने चाहिए क्योंकि कपड़ों के माध्यम से भी जीवाणु जो है वो खाद्य पदार्थों में पहुँच जाते हैं। फिर है व्यक्तिगत स्वच्छता। व्यक्तिगत स्वच्छता का अर्थ होता है अपने संपूर्ण शरीर को स्वच्छ रखना, जिससे विशेष रूप में हाथ, बाल, नाखून तथा कपड़ों की स्वच्छता आती है। काम करने से हाथ क्या है, काम, कोई भी काम को करने से हाथ जो है वो बहुत आसानी से गंदे हो जाते हैं। अतः हाथों को निरंतर धोना बहुत आवश्यक है। अभी के समय में देखिए, ये तो हम लोग पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि हाथों की सफ़ाई बहुत आवश्यक है, लेकिन अभी जो है वो कोविड नाइन्टीन के कारण हो तो क्या है, सबसे ज़रूरी, सबसे आवश्यक है हाथों की सफ़ाई। बहुत अच्छे से जितने बार भी कहीं से आना जाना घर में या किसी भी काम को करने से पहले हाथ को धोना बहुत ज़रूरी है अच्छे से साबुन साबुन से। और फिर क्योंकि हाथ हाथ ऐसा चीज़ है कभी वो कहीं भी किसी चीज़ पे रख दीजिए तो हाथ में गंदगी आ जाती है। अपने ही चेहरे को छूने, नाक, आँख, मुँह तो उससे भी हाथों में कीटाणु आ जाते हैं। तो इसीलिए हाथ की सफ़ाई बहुत ज़रूरी है। एक आहार एक आहार हस्तक के रूप में आप खाद्य खाद्य पदार्थ अथवा धरातल को छुएँ जो भोजन के साथ संपर्क में आते हैं। ऐसा करने में आप भोजन में दूषण फैलाने वाले जीवाणुओं को हस्तांतरित कर सकते हैं। गलती से भोजन पकाते वक्त भी या भोजन से संबंधित कार्यों को करते समय भी अगर हाथ ज़मीन में चला जाता है किसी भी तरह से और हम लोग ध्यान नहीं दे पाते हैं तो उस ज़मीन से जो कीटाणु है वो हमारे हाथों में लगकर हमारे भोजन तक पहुँच जाता है बहुत ही आसानी से।
इसलिए यह बहुत महत्वपूर्ण होता है कि कार्य प्रारंभ करने से पहले अब पहले आपके हाथ वास्तव में साफ हों। आहार हस्तन की लापरवाही के कारण कई बार उच्च गुणवत्ता का भोजन भी प्रदूषित हो सकता है। क्या है, जरी जरा सी लापरवाही, थोड़ी सी भी लापरवाही अगर हो जाती है तो हमारे बहुत अच्छे, बहुत विभिन्न प्रकार के व्यंजन बनाए हुए जो हैं वो दूषित हो जाते हैं और खा, खाने वाले व्यक्ति पर जो है वो अपना प्रभाव छोड़ जाते हैं। व्यक्ति बीमार हो जाता है, अस्वस्थ हो जाता है, कहीं ना कहीं से वो काफ़ी परेशानियों में पड़ जाता है। तो ये ज़रूर ध्यान रखना है कि हर तरह से अपने आप को स्वच्छ रखें। रसोई घर के कार्यों से संबंधित खासकर, क्योंकि हम लोग अभी भोजन की स्वच्छता के बारे में जान रहे हैं, तो अपने बाल, हाथ, नाखून, चेहरे, कपड़े इत्यादि सभी की साफ सफाई पर बहुत ध्यान देना है। तो बच्चों, आज हम लोगों ने इस वीडियो में खाद्य स्वच्छता के सिद्धांत, घर में मूल स्वच्छता, व्यक्तिगत स्वास्थ्य एवं स्वच्छता का महत्व, उसके बाद शीघ्र दूषित होने वाला भोजन और व्यक्तिगत व्यक्तिगत स्वच्छता के बारे में विभिन्न जानकारियाँ हासिल की। तो आज के लिए इतना ही। फिर अगले वीडियो में हम लोग व्यक्तिगत आदतें इसके बारे में जानेंगे। Thank you.